हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। आज हम आपको Educational Guidance and Counselling, शैक्षिक निर्देशन तथा परामर्श का मॉडल पेपर बताएंगे। आपका पेपर इसी पैटर्न पर आएगा। इस मॉडल पेपर में जो भी क्वेश्चंस हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा और आपका पेपर कितने मार्क्स का होगा? 75 मार्क्स का होगा। आइए चलिए मॉडल पेपर स्टार्ट करते हैं। आपका जो सेक्शन ए है वो लघु उत्तरी प्रश्न है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, जिसमें सभी प्रश्न अनिवार्य हैं और प्रत्येक प्रश्न पाँच अंकों का है। पहले क्वेश्चन में ए पार्ट की बात करते हैं, निर्देशन के प्रमुख क्षेत्र कौन-कौन से हैं? तो आपको निर्देशन के जो प्रमुख क्षेत्र हैं उनके बारे में आपको बताना है, ठीक है। पार्ट बी है, व्यक्तिगत निर्देशन का परिचय दीजिए। जो व्यक्तिगत निर्देशन है उसके बारे में आपको अर्थ स्पष्ट करना है, ठीक है, और उसकी एक डेफिनेशन भी लिख देनी है। इसमें यही बोला गया है ना कि व्यक्तिगत निर्देशन का परिचय दीजिए, व्यक्तिगत निर्देशन के बारे में बताइए जो आप जानते हो। पार्ट सी है, परामर्शी और उपचारात्मक सेवा का परिचय दीजिए। आपको परामर्शी और उपचारात्मक सेवा के बारे में बताना है। सबसे पहले आपको परामर्शी सेवा के बारे में बताना है, बाद में आपको उपचारात्मक सेवा के बारे में बताना है। दोनों के बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा बता देना है क्योंकि ये आपका लघु उत्तरी प्रश्न है, ठीक है। पार्ट डी है, परामर्श की अवधारणा, अर्थ तथा परिभाषाओं का विवरण दीजिए। आपको परामर्श की अवधारणा के बारे में बताना है, उसके अर्थ के बारे में बताना है तथा उसकी जो परिभाषा है परामर्श की उसके बारे में आपको बता देना है। तो यहाँ आपको तीन चीज़ों के बारे में बताना है। पहले आपको परामर्श की अवधारणा के बारे में बताना है, फिर परामर्श के अर्थ के बारे में और बाद में परामर्श की परिभाषा के बारे में आपको बता देना है। पार्ट ई है, एक परामर्शदाता तथा परामर्शी के बीच क्या संबंध होता है। आपको परामर्शदाता तथा परामर्शी के बीच संबंध के बारे में आपको बताना है कि जो एक परामर्शदाता है और परामर्शी, परामर्शी मतलब क्या हुआ, जो परामर्श ले, जो परामर्श लेने के लिए परामर्शदाता के पास जाएगा, ठीक है, वो प्रार्थी हो सकता है, छात्र हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो एक परामर्शदाता तथा परामर्शी के बीच क्या संबंध होता है उस, उसके बारे में आपको बताना है कि उनके बीच संबंध कैसे होने चाहिए, ठीक है। पार्ट एफ है, आपको ये बताना है कि परामर्श की कौन-कौन सी प्रविधियां हैं और उनके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट पार्ट है आपका जी, निर्देशन एवं परामर्श सेवाओं को प्रभावित करने वाले कारकों को स्पष्ट कीजिए। जो कारक निर्देशन तथा निर्देशन एवं परामर्श सेवाओं को प्रभावित करते हैं उनके बारे में आपको बताना है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट एच है, हमें परामर्शदाता की आवश्यकता कब होती है, इसको स्पष्ट करना है कि हमें जो परामर्शदाता है उनकी आवश्यकता कब होती है, मतलब हमारे सामने कौन सी ऐसी समस्या आती है जिसके कारण हमको परामर्शदाता की आवश्यकता पड़ती है। तो उसके बारे में आपको जो चीज़ें पता हो उसके बारे में आपको बता देना है। नेक्स्ट पार्ट है आई, भाषण पद्धति को स्पष्ट कीजिए। आपको भाषण पद्धति को स्पष्ट करना है, ठीक है। सेक्शन बी की बात करते हैं जो कि हमारा दीर्घ उत्तरी प्रश्न है। उसमें किसी एक प्रश्न का उत्तर आपको देना है और वो जो एक प्रश्न होगा वो पंद्रह अंक का होगा। तो सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, निर्देशन का अर्थ तथा परिभाषाएं लिखिए, निर्देशन के सिद्धांत एवं प्रक्रिया का भी उल्लेख कीजिए। आपको सबसे पहले निर्देशन का अर्थ बताना है, फिर निर्देशन की परिभाषा बतानी है, फिर निर्देशन के सिद्धांत और उसकी जो प्रक्रिया है उसके बारे में आपको बताना है। याद रहे यह क्वेश्चन आपका क्या है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन में क्या अंतर है, छात्रों के व्यावसायिक निर्देशन में विद्यालय क्या भूमिका निभा सकता है। शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन में अंतर को स्पष्ट करना है आपको और ये भी बताना है साथ में कि छात्रों के व्यावसायिक निर्देशन में विद्यालय क्या भूमिका निभा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, अनुवर्ती सेवा का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। आपको अनुवर्ती सेवा के बारे में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, विद्यालय में एक विद्यालय में एक अच्छे निर्देशन सेवा संगठन का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। सेक्शन सी है वो भी एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। उसमें भी आपको किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। प्रश्न कितने होंगे, चार क्वेश्चंस होंगे, उसमें आपको एक प्रश्न का उत्तर देना है और एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा, पंद्रह मार्क्स का होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, निर्देशन एवं परामर्श कर्मचारी वर्ग कौन-कौन है। निर्देशन एवं परामर्श देने में शिक्षक व प्रधानाचार्य की भूमिका की विवेचना कीजिए। आपको ये बताना है कि निर्देशन एवं परामर्श कर्मचारी वर्ग जो हैं वो कौन-कौन से हैं और निर्देशन एवं परामर्श देने में जो शिक्षक और प्रधानाचार्य की भूमिका है उसके बारे में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, परामर्श के कितने प्रकार होते हैं उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। परामर्श के पहले आप प्रकार बताएंगे, कितने प्रकार होते हैं, फिर इसके एक एक प्रकार का आपको वर्णन करना है, क्योंकि क्वेश्चन क्या है आपका, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, तो आपको उसी हिसाब से आंसर भी देना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निर्देशन एवं परामर्श के उपकरण एवं तकनीकों का विस्तृत वर्णन कीजिए। ये तकनीकें किस प्रकार हमारे लिए लाभदायक हैं उसके बारे में आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि निर्देशन एवं परामर्श के जो उपकरण हैं एवं तकनीक हैं उनके बारे में आपको बताना है और ये तकनीकें किस प्रकार हमारे लिए उपयोगी हो सकती हैं उसके बारे में आपको बताना है कि इनका हमारे लिए क्या उपयोग है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, परामर्शदाता के गुण अथवा विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। परामर्शदाता के गुणों को किन शीर्षकों के अंतर्गत वर्णित किया जा सकता है उसको स्पष्ट करना है। तो सबसे पहले आपको परामर्शदाता के गुण बतानी है, ठीक है।
गुण बताने के बाद में आपको ये बताना है कि परामर्शदाता के गुण को किन शीर्षकों के अंतर्गत वर्णित किया जा सकता है, उसके बारे में आपको बताना है। तो जो सेक्शन ए है हमारा वो लघु उत्तरीय प्रश्न है, उसमें सभी प्रश्न करने हैं, ठीक है, उसमें कोई भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, सभी प्रश्न करने हैं और प्रत्येक प्रश्न जो है वो पाँच अंक का है, तो उसके हिसाब से आपको आंसर देना है। जो सेक्शन बी है हमारा वो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, उसमें किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है और प्रत्येक प्रश्न पंद्रह अंक का है। मतलब कोई भी क्वेश्चन आप चार आपको क्वेश्चंस दिए होंगे, कोई भी क्वेश्चन आप करेंगे वो प्रत्येक प्रश्न आपका पंद्रह मार्क्स का है, ठीक है। सेक्शन सी की बात करते हैं तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन ये भी है और किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है चार क्वेश्चंस में से, ठीक है, किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है चार क्वेश्चन में से और प्रत्येक प्रश्न आपका पंद्रह अंक का है, ठीक है। आज क्लास से हमने यह जाना कि आपका पेपर किस टाइप का आएगा। इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आपको इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से याद करना है और अपनी कॉपी में लिखकर भी प्रैक्टिस करना है। अगर आप लिखने की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको पेपर में प्रॉब्लम आ सकती है और आपका पेपर भी छूट सकता है, क्योंकि अभी तक आपने जो पेपर दिए हैं वो ऑब्जेक्टिव पेपर दिए हैं, इसलिए आपकी लिखने की प्रैक्टिस छूट गई होगी। इसलिए अगर आप लिखने की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको नहीं पता चल पाएगा कि आप पूरा पेपर टाइम पर सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए अपने एग्जाम से पहले एक बार पेपर को लिखकर ज़रूर देख लें। आपको दोनों पेपर का कम से कम एक एक मॉडल पेपर अपनी कॉपी में लिखकर ज़रूर प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। बीएड की सभी क्लासेस और मॉडल पेपर का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। जिसने भी अभी तक PDF नहीं ली है वो हमारे WhatsApp नंबर nine five eight zero eight eight six six nine nine में मैसेज करके सभी PDF प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।